दोस्तो मैं सिभम स्वागत करता हूँ अपने यूटूब चैनल सिभम टुटोरिल में दोस्तो आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं फाइनल येर इंजिनियरिंग स्टुडेंट का जो प्रोजेक्ट होता है उसके बारे में आपको बता दे अगर आप बीटे कर रहे हैं या पर डिप्लोमा कर रहे हैं तो दोस्तो आपको पता होगा कि फाइनल येर में आपको एक प्रोजेक्ट है वो बना करके देना होता है तो अगर आप अभी 7th semester में हैं, तो इसमें आपको एक minor project देना होगा, उसके बाद जब 8 में जाओगे, तो आपको एक major project है, वो करना होता है, तो दोस्तो वीडियो में हम देखेंगे कि इसमें आपको क्या-क्या है, वो करना होगा, तो आप अपना syllabus में देखोगे, कोई भी branch के student है, तो उससे project 1 दिया गया है, और इसका credit है, वो total 6 credit का है, सारे लोग का same credit रखा गया है, और दोस्तो इससे ये पता होता है, project का value है, वो बहुत ही ज्यादा, अगर इसमें आपको अच्छे marking मिलते हैं, तो आपका CGPA है, वो काफी अच्छा, also minor project के लिए सबसे पहले student का एक group है, वो चाहिए होगा, आपको एक group college वाले भी decide करके दे सकते हैं, या फिर आप चाहो तो खुछ से भी 4-5 student का एक group है, वो बना सकते हो project के लिए, उसके बाद में आपको एक technology से related working project है, वो select करना होता है, आपको बता दे ऐसा project जो आप उससे बना सके, ऐसा नहीं कि आप जो उसमें कुछ भी select कर लिए, आप चंदर्मा पे satellite भेज रहे हो, लेकिन जब बनाने की बारी आया, तो बन ही नहीं रहा है, तो ऐसा आपको नहीं करना है, आप ऐसा ही projects का चैन करें, जो आप बना सकते हो, जो तो maximum लोग ऐसे होते हैं, जिनको technology की थोड़ी भी knowledge नही event रखा गया हो, यहाँ पर बस बो sports होगा, उसमें मारपीट होगा, उसके बाद में couple dance हो गया, या पर DJ dance हो गया, तो वो सब होते रहता है, और उसमें सारे लोग को मज़ा आता है, लेकिन जब technology related कोई event की बात होगी, तो ना तो college वाले करवाते हैं, और नहीं कोई student करवाता इस वज़े से यहाँ पर technology है, वो कापी पीछे रहा जाता है, उनसे कोई project नहीं बन पाता है, कितनी दुख की बात है कि engineering college में बच्चा 4 सल पढ़ लिया, उसे कोई project बनाने नहीं है, तो technical college है, यहाँ पर technology के अलावा सारा तरह के काम होता है, लेकिन technology का काम नहीं होता है, जैसा महौल मिलता है, वैसे student हो जाते हैं, उनको अगर अच्छे से महौल सुरू से दिया जाएगा, तो जरूर इसमें वो अच्छा करेंगे, लेकिन हम बिहार में है, यहाँ पर हमारे हैं ऐसे ही होता है, तो कुछ लोग ऐसे होंगे, जो आडीनो के बारे में जानते होंग तो आपको marks नहीं मिलनेगे, तो इसके लिए आप कहीं से भी copy paste करके जैसे भी हो, आपको एक त्यार करके देना होता है, जो आप एक group decide कर लो, उसके बारे में आपको कौन से project बनाना है, उसके बारे में discussion कर लो, और project का नाम है, बुस select कर लो, उसके बारे में college वाला आपसे एक synopsis report मांगेगा, वो आपको बना करके, देख तो हम synopsis report के बारे में बात करें, तो synopsis report ज्यादा कुछ होता नहीं है, बस project आप कौन सा बना रहे हो, उसके बारे में ये sort detail होता है, और आप इसे MS Word पे generate कर सकते हो, आपको एक cover page बनाना है, cover page में आपको project का नाम है, वो उसका जितने भी member है, उन सारे का नाम है, वो आपको नीचे describe कर देना है, उसके बारे में दोस्तों next page में आपको project के बारे में बताना है, कि आपका project क्या है, उसमें आपने कौन-कौन से component का use किया है, उसका circuit diagram क्या होगा, के लाबा आप project से related जो भी image है, benefit है, वो सब add कर सकत तो यह मुस्किल से 3-4 page आपका synopsis report का होता है, वो आपको generate करके college में submit करना होगा, college बाले इसके regarding notice आपको देंगे, तो आपको यह काम करके देना होगा, semester exam के समय के बारे में बात करें, तो आपको इसके लिए marking के लिए सबसे पहले एक internal marks मिलता है, और external marks मिलता है, तो internal में आपको group presentation होगा, जितने group आपका बना होगा, पुरे branch में उन सारे लोग को बारी-बारी से बुलाया जाएगा, और एक group का presentation है, वो एक बार में किया जाएगा, जो भी लोग होगे, उन सारे लोग को presentation देना होगा, और अपनी project के बारे में बताना होगा, समझाना होगा, वह लेकिन आप लड़की हैं और थोड़े से सुन्दर दिखते हैं तो आपको full marks मिलेंगे और अच्छे marking मिलेंगे दोस्तो इसके अलाबा external marking होगा तो external marking के लिए आपका जब semester इत्जाम के बाद भायवा होता है तो भायवा के समय आपको mark दिया जाएगा जैसा भी आपका response होगा उसके हिसाब से उसके बाद आपको minor project के लिए एक report है वो ही बनाना होगा और ये भायवा के समय जमा होता है तो इसके basis पे आपको marking है वो मिल जाते हैं minor project में आपको कोई working project नहीं बनाना है लेकिन आपको project के बारे में पूरा जो details है वो आपको share करना होगा college वाले के साथ इ इस तरह से synopsis report जमा कर देने के लिए तो आप इसी को follow करना दो project बनाते हैं आपको time भी बहुत ज़्यादा है नहीं आपको semester exam भी रहेगा आपको घर्च भी बहुत ज़्यादा हो जाएंगे इस वज़ा से आप बस एक project major में बनाना और minor में उसका detail सब है वो सब college को submit कर दे अब हमें project report कैसे बनाना है इस तर रिलेटेड वीडियो मैं बहुत ही जंद लेकर आओंगा और दोस्तों वीडियो काम कलेगे तो like कर दे अपने दोस्तों में share करें और किसी भी तरह को information चाहिए अब जरूर comment करें Thank you